नमस्कार and I welcome yours to Manoj Singh. Now recently आपने सुना होगा कि जो रशिया के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल की है इलेक्शन में। 1991 में जब से यूएसएसआर का फॉल हुआ और रशियन फेडरेशन का उदय हुआ, तब से लेकर आज तक की सबसे बड़ी जीत हासिल की है रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने। यहाँ पर आप द इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल देख सकते हैं। इन्होंने लिखा है, Putin wins Russia's election in landslide with no serious competition. बगल में कोई कंपटीशन ही नहीं है पुतिन के, तो जीतना ऑफकोर्स पुतिन नहीं है। लेकिन इस इलेक्शन में एक खास बात यह है कि हर बार इलेक्शन सिर्फ एक दिन हुआ करता था, इस बार इलेक्शन तीन दिन चले, फ्राइडे, सैटरडे और संडे को। कुछ लोग इसे अच्छा भी समझ रहे हैं, लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं कि इसे फ्री एंड फेयर तरीके से नहीं करवाया गया, इसमें धांधली हुई है। ठीक है, व्लादिमीर पुतिन की एज कितनी होगी कोई बता सकता है क्या? मैं आपको बताता हूँ, 71 ईयर है पुतिन की एज, और ये अभी इलेक्ट हुए हैं टोटल छः सालों के लिए, यानी कि 2030 तक के लिए। ठीक है, इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया है किनका? रशिया के लॉन्गेस्ट सर्विंग लीडर का। 200 साल का रिकॉर्ड है, 200 साल पुराना रिकॉर्ड रशिया का इन्होंने तोड़ दिया है। और उनका नाम क्या था जिनका रिकॉर्ड तोड़ा इन्होंने? उनका नाम है जोसेफ स्टालिन। मज़ेदार बात तो यह है कि इनको 87.8% वोट मिले, जो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, और यह अब तक का रशियन फेडरेशन का रिकॉर्ड रहा है कि इतने परसेंट किसी एक आदमी को वोट मिले हो। उसके बाद नंबर आता है किसका? कम्युनिस्ट कैंडिडेट निकोलाई खरितनोवो का, जो कि सेकंड आए हैं और उन्हें 4% वोट मिले हैं। और एक अभी अभी नए नए उठे हैं, व्लादिस्लाव नाम है उसका, थर्ड वो आए हैं। उसके बाद एक है लियोनिड स्लटस्काई, वो है फोर्थ नंबर पर। नाउ आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि Nathula pass is a mountain pass located in which state? तो आपके ऑप्शन है सिक्किम, असम, जम्मू एंड कश्मीर या फिर उत्तराखंड। कमेंट सेक्शन में उत्तर दीजिए, जिसका भी सही होगा मैं उसे रिप्लाई कर दूंगा और वीडियो के एंड में मैं आपको इसका आंसर भी बता दूंगा। नाउ ये है हमारा प्यारा भारत, और भारत से अगर आप ऊपर को देखेंगे नॉर्थ में तो आपको दिख जाएगा रशिया, जो कि इंडिया का काफ़ी अच्छा मित्र भी है, दोस्त बोलते हैं जिसे। ठीक है, तो जो पुतिन हैं वो अब तक का 5 बार इलेक्शन जीत चुके हैं। कब कब जीते भाई? तो ये जीते 2000 में, सन 2000 में, वो भी 52% वोट से। फिर 2004 में जीते 71% वोट से। फिर इन्हें हरा दिया गया 2008 में दिमित्री मेदवेदेव ने 71% वोट से हरा दिया। फिर उसके बाद 2012 में इनकी फिर वापसी हुई 63% वोट से। फिर 2018 में ये फिर जीते, अब 2024 में जीत गए।
काफ़ी, अब तो अस्सी परसेंट वोट से जीत गए, सोचिए आप, 88 परसेंट वोट। देखो, ये तीन लोग वो हैं जो रशिया के प्रेसिडेंट जो पुतिन जीते हैं अभी, उनके प्रतिद्वंदी थे ये तीनों, जो उनके साथ साथ इलेक्शन में खड़े थे। और ये तीनों भी उस जो रशिया यूक्रेन वॉर है उसको सपोर्ट कर रहे थे। अभी ना तो कह नहीं सकते क्योंकि भाई ये गायब हो जाएंगे, तो इन्होंने क्या किया, सपोर्ट किया उसका। लेकिन इन्हीं की तरह एक और प्रतिद्वंदी थे, उनका नाम है बोरिस नदेजहिन। उन्होंने क्या करा, उस रशिया यूक्रेन का अपोज करा, तो उन्हें वहां से हटा दिया गया और बोला यह गया कि इनके सिग्नेचर में कुछ गलती है, इस वजह से इनको हटाया गया। अब बताओ, सिग्नेचर में कोई गलती है वो क्या उस समय बता नहीं सकते थे जिस समय सिग्नेचर करा? उन्होंने वो इतनी बड़ी पोस्ट तक आ गए, इतने बड़ा देश को संभाल रहे हैं, उनको पता ही नहीं कि सिग्नेचर कैसे करते हैं, और उन गवर्नमेंट के आदमियों को पता है सिग्नेचर कैसे करते हैं, जैसे कि, है ना, उस समय नहीं बैठा था वो ऑफिसर वहाँ, जानबूझ के इन्होंने उस आदमी को वहाँ से हटाया। तो ये है कि अगर तुम सपोर्ट करोगे तो बचे हो, नहीं करोगे तो जाओ भाड़ में। देखिए, अलेक्सी नवलनी को तो आप सभी लोग जानते होंगे, रशिया के जो अभी पुतिन हैं, प्रेसिडेंट हैं, उनके कट्टर प्रतिद्वंदी थे। मतलब इतने प्रतिद्वंदी थे, लोग उनको अभी जिता सकते थे, इतने वो आगे थे। हुआ क्या कि उनको कब से जेल में डाला गया और जब ये इलेक्शन का समय आया तो वो अचानक से मर गए। मतलब वो ठीक थे पहले दिन, पहले एक दो तीन दिन पहले वो बाहर भी आए थे और ठीक थे, अचानक से वो मारे गए। कैसे? भाई उन्होंने विरोध करा था तो मरना तो था ही उन्होंने, और वो हुआ भी, मार दिया गया उन्हें। जब ये इलेक्शन ख़त्म हुए उसके बाद क्या होती है कि एक प्रेसिडेंट द्वारा विक्ट्री स्पीच दी जाती है रशिया में, और जब वो स्पीच दे रहे थे उन्होंने world war 3 का जिक्र करा और ये कहा कि अगर यूएसए की जो लेड नेटो मिलिट्री अलायंस है वो अगर रशिया पर हमला करती है तो वो सिर्फ कुछ सेकंड दूर हैं किससे, एक world war 3 से। इनके हमला करते ही world war 3 start हो जाएगी, ऐसा पुतिन ने कहा है स्पीच में। नाउ मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि Nathula pass is a mountain pass located in which state, तो इसका सही आंसर है सिक्किम। ठीक है, नाथुला पास जो है ना हिमालय में सिचुएटेड है, किसमें, तिब्बत और सिक्किम और वेस्ट बंगाल के बीचों बीच। सो, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, tata and bye bye.